आपको बता दें कि उन्होंने मुंबई में आनन देल राए की आने वाली फिल्म की शूटिंग भी शूरू कर दी है शारोखान की किसी भी फिल्म को लेकर उनके फैंस बड़े ही उतसाहित दिखाई देते हैं और इसी के चलते शारोख ने इस बार अपनी नई फिल्म से अपना पहला लोग रिलीज कर दिया है उन्होंने ट्विटर पर आनन देल राए की फिल्म में अपना पहला लोग जारी किया है इसके कैप्शन में उन्होंने लिखा है आनंद की फिल्म के सेट पर अपने शूट का इंतदार कर रहा हूँ तस्वीर में उन्होंने ब्लैक शर्ट पहन रखी है शारूख का ये लोग उनके लवद्ववय वाले इमेज की याद दिलाता है उनका ये लुक तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है खबर है कि आनंदेल राए की फिल्म में वो एक बॉने इंसान का किरदार निभाएंगे जिसमें उन्हें VFX की मदद से बॉना बनाया जाएगा इस फिल्म में उनके साथ कट्रीना कैप और अनुष्का शर्मा काम कर रही है सिर्फ इतना ही नहीं इस फिल्म में इन तीनों के अलावा और भी बॉलिवुड स्टार मौजूद होंगे वहीं खबर है कि फिल्म का टाइटल ट्रेक दिसमबर में ही लॉंच कर दिया जाएगा हाला कि शाहरों की ये फिल्म अगले साल क्रिसमस पर रिलीज होगी अब उनके फैंस को उनका ये लुक देखने के बाद बेसबरी से उनकी इस फिल्म का इंतरदार रहेगा